छे महीने में पिता और भाई को गंवाया आज अंग्रेजों की कमर तोड़ दी जाने डेब्यू मैच में छा जाने वाले आकाश दीप की कहानी आकाश दीप को चतूर्थ स्रेणी का कर्मचारी बनाना चाहते थे माता पिता फिर अचानक हुआ कुछ ऐसा कि क्रिकेट की दुनिया का बादशाह बन गया बेटा आकाश से दूर रहने को माता पिता देते थे अपने बच्चे को सलहा आज आकाश की सफलता देख मिलने को तरसते हैं लोग तेज गेदबाज आकाश दीप ने राची में इंगलैंड के खलाफ 23 फरवरी 2024 को डेब्यू किया क्या कमाल का डेब्यू रहा उन्होंने पहले ही सशन में अपनी गेदबाजी से इंगलैंड टीम की कमर तोड़ दी महस दस गेदों के अंदर आकाश ने बैजबॉल खेल रही इंगलैंड टीम को मज़ा चखा दिया उन्होंने इन दस गेदों के अंदर तीन विकेट छटके पर आकाश की शुर्वाती जिन्दगी उतनी आसान नहीं रही है साल 2015 में छे महिनों के अंदर उनके पिता और भाई की मौत हो गई थी उनके पिता का स्ट्रोक की वज़ा से निधन हुआ था पिता के निधन के दो महिने बाद उनके बड़े भाई के जान चली गई घर में पैसे नहीं थे और आकाश को अपनी मा की देख भाल करनी थे इस कारण उनको क्रिकेट को तीन साल के लिए वेराम देना पड़ा इस दोरान उनको ये एहसास हुआ कि उनके लिए क्रिकेट खेलने का सपना इतना बड़ा था जिसे वो छोड़ नहीं सकते थे इसके बाद वो दुर्गापूर लोट आए और फिर बाद में कोलकाता चले गए जहां उन्होंने एक छोटा कमरा किराय पर लिया और अपने चचेरे भाई के साथ रहने लगे 27 साल के आकाश दीप सासाराम के हैं आकाश सबसे पहले दुर्गापूर साल 2010 में गए थे आकाश ने हाली में टीम इंडिया में सेलेक्ट होने के बाद कहा क्योंके एक दोस्त ने उनके बुरे समय में खूब मदद के इस दोस्त की मदद से वो पश्रिम मंगाल के दुर्गापूर पहुंचे जहां उन्हें एक कलब की तरब से खेलने का मौका मिला यहां उनकी कमाई टेनिस बॉल क्रिकेट से होती थी वहीं उनके चाचा भी दुर्गापूर में उनके मदद कार पने इसके बाद वो यहां से उबरे और पहले घरेलू क्रिकेट खेले वहां खूब पसीना बहाया हाली में आकाश जब टेस्ट टीम में सेलेक्ट हुए थे पर यहीं आकाश दीम की एंट्री हुई इसी स्कोर पर आकाश दीम का मैजिक शुरू हुआ आकाश दीम ने इस स्कोर पर पहले बेन डेकेट को निपटाया आकाश दीम ने दसवे ओवर की दूसरी गेट पर बेन डेकेट को विकेट के पीछे ध्रोई जुरेल के हाथों कैच आउट करवाया इसके ठीक दो गेदों के बाद ओली पोप जीरो पर आउट हुए 47 पर इंग्लेंट का स्कोर दो हो चुका था कुछ दिर बाद आकाश का जादू फिर से चला और उन्होंने फार्म में दिख रहे जैक क्रावली को क्लीन बोल्ड कर दिया पर आकाश को पहली सफलता जल्दी भी मिल सकती थी दरसल चोथे ओवर की पाँचवी गेद पर राची में ड्रामा भी देखने को मिला उनको जैक क्रावली का विकट मिल गया था इसके बाद वो जश्ट मनाने लगे लेकिन तभी नो बॉल का सायरन बच गया जिस से क्लीन बोल्ड हुए क्रावली उस समय बाल बाल बच गये जबकि उस समय क्रावली महज चार रनों पर थे बतादे कि मैच में डेब्यू के तुरंत बाद आकाश ने अपनी माँ के पैर चुवे ये पल बेहद एमोशनल था राची में उनके डेब्यू के दौरान उनकी फैमली के कई लोग मौजूद थे 27 साल के आकाश दीब मुलतब बिहार के सासाराम के रहने वाले हैं उनका जन डेहरी में हुआ था लेकिन वो घरिलू क्रिकेट में बंगाल के लिए खेलते हैं वैसे आकाश दीब के पिता नहीं चाहते थे कि उनका बेटा क्रिकेटर बने आकाश ने एक इंटरbyू में कहा था बिहार में तब क्रिकेट के लिए कोई बड़ा प्लेट फॉर्म नहीं था खासकर जहां कि वो रहने वाले हैं वहां क्रिकेट खिलना क्राइम माना जाता है उनके आसपास में रहने वाले कई बच्चों के माबाप कहते थे कि आकाश उसे दूर रहो वो पढ़ाई नहीं करता और इसकी संगत में रहकर बिगड़ जाओगे वैसे डेबियू मैच में आकाश की परफॉर्मिस देखकर आपकी क्या राह है कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं इस वीडियो में फिरहाल इतना ही